दोस्तों, दिवाली के अगले ही दिन मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में भारत और न्यूजीलैंड के बीच तीसरा टेस्ट शुरू हुआ और मैदान में Jadeja का एक जबरदस्त वन मैन शो देखने को मिला। न्यूजीलैंड के खिलाफ गेंदबाजी करते हुए Jadeja ने पंजा खोला और पाँच विकेट झटके। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी न्यूजीलैंड को भारतीय ऑलराउंडर Ravindra Jadeja ने पाँच झटके दिए। वॉशिंगटन सुंदर ने भी Jadeja का भरपूर साथ दिया। Jadeja ने बाईस ओवर गेंदबाजी की और पैंसठ रन देकर पाँच विकेट किए। जहीर ईशांत को पछाड़ा न्यूजीलैंड की पहली पारी में तीन विकेट लेते ही Jadeja टेस्ट में पांचवें सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज बन गए। उन्होंने एक साथ दो दिग्गजों को पछाड़ दिया। Jadeja पूर्व भारतीय तेज गेंदबाज जहीर खान और ईशांत शर्मा से आगे निकल चुके हैं। Jadeja ने अपने करियर में अब तक खेले सतहत्तर टेस्ट की एक सौ पैंतालीस पारियों में तीस नौ की औसत और दो पमन के चांद की इकोनॉमी से तीन सौ चौदह विकेट चटकाए हैं। Jadeja ने बाईस ओवर में केवल पाँच रन देकर पाँच शिकार किए और वॉशिंगटन सुंदर ने भी उनका बखूबी साथ दिया। पहले ही दिन Jadeja ने जहीर खान और ईशांत शर्मा को पछाड़ते हुए टेस्ट cricket में भारत के पांचवें सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए। उन्होंने अब तक सेवेंटापर टेस्ट में तीन सौ चौदह विकेट ले लिए हैं और खास बात यह है कि उन्होंने इस मैच में न्यूजीलैंड के top batters Will Young, Tom Blundell, Glenn Phillips, Ish Sodhi और मैट हेनरी को चलता कर दिया। इतना ही नहीं, Jadeja ने फाइव विकेट हॉल के मामले में बिशन सिंह बेदी की बराबरी कर ली है। दोनों ने चौदह बार टेस्ट में पाँच विकेट लिए हैं। इस लिस्ट में टॉप पर हैं रविचंद्रन अश्विन, जिन्होंने सैंतालीस बार ये कारनामा किया है। तो दोस्तों, Jadeja के इस शानदार प्रदर्शन के बारे में आपके क्या विचार हैं? कमेंट्स में जरूर बताएँ और ऐसे ही cricket अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।